नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel SK agriculture में। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में एक बार फिर से बात करने वाले हैं soybean ki kheti को लेकर। दो महत्वपूर्ण बातें आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ में शेयर करने वाला हूँ। अगर आपकी सोयाबीन भी शुरुआती स्टेज में है, यानी कि फूल वाली अवस्था से पहले है, तो आपको दो बातों की यहाँ पर महत्वपूर्ण तौर पर ध्यान रखना पड़ेगा। मुझको जो है अलग अलग वीडियो पर इनको लेकर कमेंट भी आ रहे हैं, तो मैंने सोचा कि चलो एक वीडियो बनाता हूं। तो एक तरीके से आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के कमेंट का जवाब भी दूंगा और काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी है मेरे हिसाब से, तो आप सभी इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिएगा। चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। वीडियो को लाइक करके अधिक से अधिक शेयर भी किया करें। किसान भाइयों, सबसे पहला जो कमेंट मुझे मिल रहा है वो है खरपतवार नाशी दवाई को लेकर। हुआ क्या रहा है किसान भाइयों, इस साल क्या है कि अभी फ़िलहाल मानसून पर पूरी तरीके से ब्रेक लगा हुआ है। मध्य प्रदेश, राजस्थान की अगर हम बात करें तो बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहां पर बारिश नहीं आ रही है और सोयाबीन को इस समय पानी की सख्त ज़रूरत है। बहुत सारे किसान भाई इस बात को लेकर भी कंफ्यूज हैं कि खरपतवार धीरे धीरे खेत के अंदर बड़ा हो रहा है, तो उनके मन में एक शंका भी है कि अगर लेट बारिश आएगी और खरपतवार बड़ा हो जाएगा तो उस समय फिर वो दवाई से जो है खरपतवार सूखेगा या नहीं सूखेगा। तो ये इस बात को लेकर बहुत सारे किसान भाई कंफ्यूज हैं। तो इसको लेकर मुझे कुछ कमेंट भी मिले थे कि क्या हम खरपतवार नाशी दवाई का उपयोग कर सकते हैं इस समय। तो देखिए किसान भाइयों, यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब तक अच्छी बारिश ना आ जाए तब तक आपको किसी भी प्रकार से खरपतवार नाशी दवाई का उपयोग नहीं करना है। चाहे आपके पास बहुत सारे किसान भाई ये भी सोचते हैं कि हमारे पास चलो पानी है, फव्वारा सिस्टम है, तो पहले फव्वारा लगा देते हैं, खेत में नमी हो जाएगी, उसके बाद दवाई डाल देंगे, फिर भी नहीं डालना है किसान भाइयों। फव्वारा अगर आप लगाओगे तो फव्वारे की नमी ज़्यादा दिनों तक रहती नहीं, दो या तीन दिनों में ही खेत पूरी तरीके से वापस सूख जाता है। तो ये गलती भी आपको नहीं करना है। फव्वारा आप लगा दीजिए, अगर आपके पास पानी है, फव्वारा सिस्टम मौजूद है और आपकी फसल को बारिश नहीं आने की वजह से अगर पानी की ज़रूरत पड़ रही है तो आप फव्वारा लगाइए ज़रूर, फसल को पानी मिलेगा, लेकिन दवाई का इस्तेमाल नहीं करना है। दवाई का इस्तेमाल तभी करना है जब अच्छी सी बारिश आ जाए, वो चार से छः इंच की नमी जब बरकरार रहे ज़मीन के अंदर, तभी आपको दवाई डालनी है। अगर ऐसी स्थिति में अगर आप दवाई डाल दोगे, बारिश नहीं आई तो फिर क्या होगा? फिर यही होगा ना कि खरपतवार भी नहीं सूखेगा और आपकी फसल को भी नुकसान पहुंचेगा। तो ऐसा काम हमको नहीं करना है। तो खरपतवार नाशी दवाई तभी डालना है जब आपके अच्छी बारिश हो जाए। अगर आपके मन में एक सवाल और होगा कि उस समय अगर खरपतवार बड़ा हो जाएगा तो क्या करेंगे, तो उसके लिए आप किसान भाइयों चारे पत्ते, जो सकड़ी पत्ती का जो चारा होता है उसके लिए अलग दवाई खरीद लेना और चौड़ी पत्ती का जो खरपतवार होता है उसके लिए अलग दवाई खरीद लेना, एक कॉम्बिनेशन बना लेना और उसको डाल देना। तो जो सकड़ी पत्ती का खरपतवार अगर बड़ा होगा तो वो भी सूख जाएगा और चौड़ी पत्ती का अगर बड़ा होगा तो वो भी सूख जाएगा। तो ये प्रॉब्लम तो आपकी इस तरीके से हल हो जाएगी। दूसरा मुझे एक कमेंट मिल रहा था कि क्या हम इस स्थिति में जो है सोयाबीन में फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि उन्नीस उन्नीस बीस बीस अठारह अठारह जो वाटर सोल्यूबल फर्टिलाइज़र आते हैं जिनका स्प्रे फसलों के ऊपर किया जाता है, तो क्या हम इनका उपयोग जो है खरपतवार नाशी दवाई के साथ में भी कर सकते हैं या अलग से कर सकते हैं। तो देखिए किसान भाइयों, मुझे नहीं लगता है कि अभी फसल को किसी भी प्रकार की कोई फर्टिलाइज़र की ज़रूरत है।
क्योंकि देखिए, हम बुआई के समय में ही जो है फसल को बहुत सारे किसान भाई तो एन पी के डी ए पी डालते हैं, बहुत सारे किसान भाई जो है उसमें जो है एस एस पी डालते हैं। तो मुझे नहीं लगता है कि अभी फ़िलहाल फसल को किसी भी प्रकार के कोई अन्य फर्टिलाइज़र की ज़रूरत है। फ़िलहाल बारिश ना होने की वजह से सोयाबीन को सिर्फ और सिर्फ पानी की ज़रूरत है। तो किसान भाइयों, मेरी तरफ से तो आपको सभी को यही सलाह रहेगी कि फ़िलहाल आपको किसी भी प्रकार का फसल में कोई भी फर्टिलाइज़र का उपयोग नहीं करना है। अच्छी बारिश आने दे और पानी की कमी दूर होगी तो फसल वैसे ही ग्रो करेगी। और किसान भाइयों, एक चीज़ और मैं शेयर करूंगा कि अगर आप फर्टिलाइज़र हर साल डालते हो और अगर आपको कुछ फ़ायदा नज़र आता है तो अभी फ़िलहाल के लिए आप उसको रोक दें। जब आपके फूल फलियां बनने लग जाएगी, उस समय पर जब फलियों में दाना भराव का समय आता है तो अधिकतर पोटाश की ज़रूरत पड़ती है। तो उस टाइम पर अगर आप जीरो जीरो पचास का इस्तेमाल अपनी सोयाबीन की फसल में करते हो तो मुझे ये लगता है कि उस समय आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। अगर आप अभी इस्तेमाल करोगे तो अभी अगर आप उन्नीस उन्नीस का इस्तेमाल कर रहे हो तो उन्नीस उन्नीस में नाइट्रोजन मिलेगी, फास्फोरस मिलेगा, पोटाश मिलेगा। तो नाइट्रोजन वैसे ही पौधे को कमी ज़रूरत पड़ती है। अगर मौसम साथ दे रहा है तो पौधे की जड़ों में कुछ ग्रंथियां होती है जो ऑटोमेटिक नाइट्रोजन एकत्रित कर लेती है, तो नाइट्रोजन की कमी ज़रूरत पड़ती है। इसके अलावा फास्फोरस पोटाश की ज़रूरत भी जो है फलियां और फूल आते समय पड़ती हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि आप फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल अभी के लिए रोक दें, बाद में करें तो आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। इसके अलावा किसान भाइयों, एक चीज़ और है जिसका मुझे कमेंट भी मिल रहा था और शायद मैंने एक वीडियो में उसका जवाब पहले भी दिया था, लेकिन मैं फिर देना चाहूँगा कि अगर आप कोई टॉनिक वगैरह डालते हो साल का तो फूल आने की अवस्था उसके लिए बेहतर रहती है। तो उस समय आप टॉनिक का इस्तेमाल कर सकते हो। टॉनिक के साथ में अगर आपके फसल में अगर कोई इल्ली वगैरह लग रही है तो इल्ली का उपयोग भी जो है दवाई उसमें डाल सकते हो, दोनों को मिलाकर आप स्प्रे कर सकते हो। तो उसका इस्तेमाल भी आपको फूल आने वाली अवस्था पर करना है। तो फ़िलहाल के लिए यही है कि जब तक बारिश ना आ जाए, अच्छी बारिश ना आ जाए और फसल अच्छी तरीके से ग्रो ना करना रखे, तब तक उसमें ना तो हर्बिसाइड डालें, ना कोई टॉनिक डालें, ना कोई फर्टिलाइज़र डालें। फ़िलहाल के लिए उसको आप सभी चीज़ों को रोक कर रखें। जब बारिश आएगी उसके बाद आवश्यकता अनुसार इन चीज़ों का उपयोग आप करते रहिए। तो उम्मीद करता हूँ किसान भाइयों ये जानकारी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।